हेलो दोस्तों, स्टेनो हेल्प PP में आप सभी का स्वागत है। आज का डिक्टेशन हम दैनिक जागरण और हिंदुस्तान के एडिटोरियल से बोल रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा।
डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं ठीक तीन सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। आखिरकार पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान को इस सच का सामना करना ही पड़ा कि उन्हें कश्मीर मसले पर दुनिया का समर्थन हासिल नहीं हो सका। वह अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के प्रति अपनी नाखुशी तो जाहिर कर रहे हैं, लेकिन यह समझने से इनकार कर रहे हैं कि इसके लिए वही जिम्मेदार हैं। पाकिस्तान की समस्या केवल यही नहीं कि उसने यह मुगालता पाल लिया कि कश्मीर उसका हिस्सा बनकर रहेगा, बल्कि वह भी है कि उसने अपने लोगों को भी यह घुट्टी पिला दी कि वह छल बल से इस भारतीय भूभाग को हासिल करके रहेगा। अगर वह अपना भला चाहता है कि वह मुगालता छोड़े कि वह कश्मीर को हासिल कर सकता है या फिर आतंक के बल पर भारत को डरा धमका सकता है, उसे यह समझ आए तो बेहतर कि वह गैर जिम्मेदार देश की तरह व्यवहार कर रहा है और अपनी पस्त अर्थव्यवस्था के
कारण विफल राष्ट्र की ओर बढ़ रहा है। अपनी इस हालत के लिए वह किसी अन्य को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकता। आखिर यह वही था जिसने दुनिया भर के आतंकी संगठनों को अपने यहाँ खुशी खुशी पनाह दी और आतंकवाद को नीतिगत तौर पर अपनाया। एक सच्चाई यह भी है कि उसने आतंकवाद से लड़ने के नाम पर दुनिया की आंखों में धूल झोंकी।
वह यह काम अभी भी कर रहा है और इसी कारण उसकी धरती से भारत में आतंकियों की घुसपैठ थम नहीं रही। आखिर पाकिस्तान ने यह कैसे समझ लिया कि भारत जिस हिस्से को अपना अटूट अंग बताता है, वहाँ से संबंधित नियम कानूनों में परिवर्तन नहीं कर सकता? क्या अनुच्छेद 370 पाकिस्तान से पूछकर तैयार किया गया था? यदि नहीं तो फिर उसके हटाए जाने पर उसने आसमान सिर पर क्यों उठाया? अच्छा हो कि पाकिस्तान सरकार और साथ ही वहाँ का समाज इस पर चिंतन मनन करे कि आखिर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद एवं उसकी मानवाधिकार परिषद में उन्हें अहमियत क्यों नहीं मिली। अमेरिका में विगत चार दिनों के तेज घटनाक्रम में न केवल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ताकत बढ़ी है, बल्कि भारत को भी कूटनीतिक रूप से पर्याप्त बढ़त मिली है। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में भारत को हुआ लाभ इसलिए भी बहुत स्पष्ट होकर उभरा है क्योंकि एक तरह से पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने स्वीकार कर लिया है कि कश्मीर के मसले पर उनकी कोशिशें नाकाम हुई हैं। विरोध व शंकाओं की कुछ चर्चाओं को छोड़ दीजिए तो अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भरोसा जताते हुए यहाँ तक कह दिया कि नरेंद्र मोदी कश्मीर और आतंकवाद को संभाल सकते हैं। भारतीय प्रधानमंत्री पर भरोसा जताकर भारत को अमेरिका ने जो अवसर दिया है, उसका भारत सरकार को भरपूर उपयोग करना चाहिए ताकि कश्मीर में सामान्य जीवन बहाल हो जाए। यह अवसर भारत की कूटनीति को थोड़ी सशक्त देख अभिभूत होने का नहीं है। आतंकवाद पर अमेरिका में इमरान को कोई पाठ पढ़ाया गया हो, ऐसा दिखा नहीं, क्योंकि न सिर्फ ईरान बल्कि अफगानिस्तान में भी अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूरत है।
अमेरिका ने अभी केवल इतना संदेश दिया है कि वह भारत पर अतिरिक्त दबाव नहीं बनाएगा। कुल मिलाकर अमेरिकी घटनाक्रम से थोड़ी उम्मीद बढ़ी है क्योंकि इससे पाकिस्तानी प्रधानमंत्री को भी सबक मिले हैं और भारतीय प्रधानमंत्री को भी। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री को यह सबक मिला है कि बाजार और अर्थव्यवस्था की मजबूती के कारण कोई भी भारत के खिलाफ नहीं जाना चाहता। भारत के लिए यह खुशी की बात है। विगत दशकों से यह बात होती आई थी कि भारत अपनी ताकत और महत्व को बढ़ाए तो दुनिया उसकी बात सुनेगी। स्टॉप।
दोस्तों, अगर आपने इस डिक्टेशन को लिखा है, इसके ट्रांसक्रिप्शन के लिए आपको pdf की ज़रूरत होगी। अगर आपको pdf चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप दोनों से जुड़ सकते हैं, जिनकी लिंक नीचे प्रोवाइड की गई है। और अगर आपके पास कोई सुझाव, कमेंट्स हैं तो प्लीज़ हमसे शेयर कीजिए, उसके लिए भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और एक विशेष बात, अगर आपके पास विगत वर्षों से आए हुए किसी भी स्किल टेस्ट के एग्ज़ाम हैं और आप चाहते हैं कि एग्ज़ाम की pdf है और आप चाहते हैं कि आप उनकी pdf हमारे द्वारा अपलोड किए जाएं, तो आप उनकी pdf हमें व्हाट्सएप ग्रुप से भेज सकते हैं या व्हाट्सएप कर से हमें भेज सकते हैं। Thank you so much, all the best for exams.